नमस्कार मेरे प्यारे देशवासियों, मैं आज अपने दिल की बात, अपने मन की बात Modi जी के साथ साझी करना चाहूँगा। Modi जी जो अकेले Man ki baat रेडियो पे करते हैं, मेरे पास वो साधन तो नहीं कि मैं रेडियो के थ्रू अपने मन की बात Modi जी तक पहुँचा सकूँ, लेकिन कोशिश कर रहा हूँ कि शायद यूट्यूब के ज़रिए मेरे दिल की बात Modi साहब के पास ज़रूर पहुँचे। मुझे याद है 2014 से पहले जिस प्रकार से Modi जी बहुत बड़े बड़े वादे कर रहे थे, विकास ला रहे थे, डॉलर के रेट कम कर रहे थे, पेट्रोल बहुत सस्ता कर रहे थे, यहाँ तक कि सबका साथ सबका विकास के नारे के साथ वो आगे बढ़ रहे थे। जो सबसे पहले डाउट्स थे जो हमारे दिल में, वो ये थे कि क्या Modi जी के आने के बाद सच में विकास आएगा या फिर सिर्फ और सिर्फ भगवाकरण होगा हिंदुस्तान का। साढ़े तीन साल हो चुके हैं। Modi जी अभी तक उनके जितने भी वादे उन्होंने किए थे इलेक्शन से पहले, 2014 के इलेक्शन से पहले, उसको पूरी करने में Modi जी नाकाम रहे। इन्होंने किया क्या है? यूपीए की स्कीम्स को रीनेम किया, ये सब जानते हैं। कुछ डिसीजंस ऐसे लिए जिसका कोई सर पैर नहीं था, डीमोनेटाइजेशन हो चाहे गौ रक्षकों का संरक्षण हो। इनके आने के बाद जो हिंदुस्तान का जो इस समय माहौल है, वहाँ पर एक लड़की या एक आम आदमी या एक मुसलमान या एक माइनॉरिटी में जैसे सिख, ये लोग सेफ नहीं हैं। इनके राज में सिर्फ और सिर्फ गौ माता जो है उनको संरक्षण दे रहे हैं, और वो भी एक स्कैम है। गाय के नाम पर उसकी देखभाल के लिए ज़मीन ले लो, जो कि बीजेपी लीडर्स ने लिया है, वहाँ गायों का केंद्र खोला जाए और वहाँ पर गायें मर रही हैं। जो ट्रोल आर्मी है इनकी, वो बहुत ही बड़ी है। ट्रोल जो है, आप एक बात Modi जी के खिलाफ कीजिए, इनके जवाब घिसे पिटे होते हैं। या तो वो आपसे गाली गलौज करेंगे या फिर वो उनसे आपसे ये सवाल पूछा जाएगा कि आप उस समय कहाँ थे जब कांग्रेस राज में थी और ऐसे स्कैम्स हो रहे थे। इस वीडियो में मैं बहुत नॉर्मल बातें करना चाह रहा हूँ, जैसे 2005 में राइट टू इंफॉर्मेशन यूपीए सरकार लाई, मनमोहन Singh की सरकार लाई, और ये वही आरटीआई थी राइट टू इंफॉर्मेशन जिसके ज़रिए बहुत सारे स्कैम्स खुले, जिसकी वजह से वो स्कैम पब्लिक व्यू में आए और लोगों की अपनी ओपिनियंस बने, और उसी आरटीआई की वजह से शायद मनमोहन Singh की सरकार दोबारा नहीं बनी।
और ये वही टाइम है जब Modi साहब का प्रोपेगेंडा बिल्कुल चरम पे पहुँचा सन 2012, 11, 13 और 14 में। Modi साहब ने गुजरात मॉडल पेश किया, क्या है, कैसा है, क्या उसका सच्चाई है, इसके बारे में लोगों ने नहीं जाना, लेकिन मीडिया में इसका बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा हुआ। और अब सरकार में आने के बाद आरटीआई बिल्कुल ऑलमोस्ट इन्होंने डेड कर दिया है बीजेपी गवर्नमेंट में। यहाँ तक कि कई आरटीआई एक्टिविस्ट इनके राज्य में मारे जा चुके हैं। यहाँ तक कि आरटीआई के ज़रिए आज के टाइम में आप प्रधानमंत्री साहब की डिग्री तक नहीं निकाल सकते, इन्होंने उसका वो हाल किया है। इसके अलावा बहुत सारी बातें हैं जो इन्होंने यू टर्न लिए हैं, लेकिन वो मैं पिछली वीडियोस में डिक्लेयर कर चुका हूँ, डिस्कस कर चुका हूँ, बोल चुका हूँ। लेकिन जो अभी रिसेंटली जो दिल को बड़ा दुख देता है वो जैसे कि गोरखपुर हत्याकांड। मैं हत्याकांड कहूँगा क्योंकि उसमें ऑक्सीजन सिर्फ पेमेंट की वजह से नहीं आई और वो Modi सरकार के अंडर सीएम योगी के कारण नहीं आई। जो रिपोर्ट है वो बता रही है कि कम से कम दस बार योगी जी को बताया गया था। दो दिन पहले योगी साहब वहाँ पर घूमने गए थे, पिकनिक मनाने उसी हॉस्पिटल में, पता लेने कि क्या सही है क्या गलत है, लेकिन कुछ नहीं निकला। ये योगी साहब वही हैं जो किसी विधवा के घर गए तो वहाँ सोफे और एसी लगाए गए। तो ये हम समझ सकते हैं कि हिंदुस्तान किधर को जा रहा है। जो भगवाकरण की राजनीति है आज के टाइम में, आप कुछ भी सही लॉजिकल बात कीजिए तो आपसे आपको एंटी नेशनल और पाकिस्तान जाने के लिए कहा जाएगा। और ये कह कौन रहा है? वो प्रचारक जो आरएसएस का बंदा रहा है, Modi, उसके पिल्ले, उसके भक्त। ये हमें देशभक्ति सिखाते हैं तिरंगा फहराने पे, जबकि हम सब जानते हैं कि नागपुर में 52 इयर्स इन्होंने तिरंगा नहीं फहराया और आज की डेट में ये सर्टिफिकेट बांट रहे हैं। बात कर रहे थे गोरखपुर की, ऑक्सीजन के बिना सत्तर, सौ, दो सौ जो भी नंबर है वो बच्चे मासूम मरे। और अमित शाह जो कि तड़ी पार हैं, जो स्नूपिंग में गए, उनका कहना है कि कांग्रेस के टाइम में भी ये होता था। सर जी, कांग्रेस के टाइम में अगर होता था तो इस समय तो आपकी सरकार है, उनको इसीलिए हराया गया, उनको इसीलिए सरकार से निकाला गया क्योंकि लोग उनके कामकाज से खुश नहीं थे।
अब आप आए हैं, क्या अगले पचास साल या दस साल जितने टाइम आपकी सरकार रहेगी, जैसे कि आपने कहा कि बीजेपी पाँच दस साल के लिए नहीं, पचास साल के लिए आई है, ऐसा होगा नहीं। जनता समझदार है, जहाँ तक मुझे उम्मीद है। लेकिन क्या अगले कुछ सालों तक आप अपने हर फेलियर को कांग्रेस पे ही देते रहेंगे? आप बताइए, आपने तीन साल में क्या किया? डीमोनेटाइजेशन किया। डीमोनेटाइजेशन से काफ़ी दुनिया मरी, लोगों के पैसे बर्बाद हो गए, उसके अभी तक डेटा आपने नहीं दिया, आरबीआई के अभी तक काउंट कर रही है, और आप भाषण में कह रहे हैं कि तीन लाख ब्लैक मनी आई और एक लाख पचहत्तर हज़ार लाख करोड़ स्क्रूटनी में है, आप ये सब बातें कर रहे हैं। चौदह लाख से ज़्यादा की करेंसी आपने बंद की, डेटा अभी तक आपके पास है नहीं, चार महीने में चार डिफरेंट डेटा आप दे चुके हैं। इनकम टैक्स की बात करें, कितने बड़े कितने नहीं बड़े, उसके लिए चार डिफरेंट गवर्नमेंट डेट जो नंबर्स हैं वो अवेलेबल हैं, आप गूगल कीजिए। आप किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? सीरिया में दो बंदे मरते हैं, लीबिया में दो मरते हैं, जापान हो, कहीं पर कुछ भी हो जाए Modi साहब झट से ट्वीट कर देते हैं। हिंदुस्तान में गोरखपुर हत्याकांड हुआ, आपका ट्वीट नहीं आया। अखलाक की हत्या हुई, आपका कोई ट्वीट नहीं आया। और भाषण आप दे रहे हैं पंद्रह अगस्त को, जो कि रैली का भाषण लगता है। आपके सारे नंबर फेक हैं क्योंकि आप एक फेक इंसान हैं। Modi साहब, जनता जवाब चाह रही है, साढ़े तीन साल में आपने सिवाय कांग्रेस की बुराइयां करने के आपने क्या काम किए? आपने सड़कें दुगनी रफ्तार से बनने की बात की, जिसके वीडियोस आ चुके हैं कि 2011-12 में सबसे फास्ट बनी थी। आपका डेटा आज तक हमें समझ नहीं आया, शायद यही गुजरात मॉडल है। अब डेटा फर्ज कीजिए, डेटा बदलिए, डेटा में गड़बड़ कीजिए, यहाँ तक कि आपके भी स्कैम सामने आ रहे हैं। बिहार में सृजन घोटाला जो बीजेपी की नाक के नीचे हुआ, व्यापम घोटाला आप गिनते नहीं हैं जिसमें पचास से ज़्यादा मर चुके हैं लोग। मुंडा साहब की लड़की जो महाराष्ट्र में है उनका जो घोटाला है, येदियुरप्पा का घोटाला, ये आपको घोटाला नहीं दिख रहा। राफेल डील की आप बात करते हैं, 81 मिलियन की जो जहाज़ थे, आप अंबानी को बीच में मिलाकर 243 मिलियन मिला रहे हैं। ये स्कैम नहीं है? इस पे अलग से एक वीडियो बन सकता है कि बीजेपी ने किस टाइम क्या क्या किया और ये बोफोर्स से बड़ा कांड किया।
आपसे सवाल पूछे जाते हैं तो आप रैली में रोने लग जाते हैं कि चौराहे पे गोली मारते हैं। सर जी, चौराहे पे मिले, कोई ना कोई तो गोली ज़रूर मारेगा आपको। ये तो सच है। आप इंडिया में हो तो आपको विदेशों की याद आती है। विदेश में जाकर आप इंडियन डिस्पोरा से बात करते हैं, आपको इसके अलावा और क्या काम है ये बताइए। Man ki baat में आप बड़े बड़े भाषण दे रहे हैं, रैलीज में आप बहुत बड़े बड़े भाषण दे रहे हैं। एग्जाम्पल्स बहुत हैं। बिहार की रैली में आपने डेढ़ लाख करोड़ की नीलामी कर दी थी बिहार की। दो साल ना बीस महीने लालू और नीतीश की सरकार रही, कोई आपने पैसा नहीं पहुंचाया। नीतीश यू टर्न मारकर फिर आपसे मिल गया। अब आपने फिर घोषणा कर दी कि जो राहत के पैसा है वो जो डील दिया था वो हम देंगे। तो इससे आपकी नीचता का पता लगता है। जहाँ आपकी सरकार नहीं, क्या वहाँ हिंदुस्तानी नहीं रहते? आप कश्मीर में पीडीपी के साथ सरकार बनाते हैं। पीडीपी अफजल को शहीद मानती है। आप लोगों को देशभक्ति के सर्टिफिकेट बांटते हैं। तो आपकी देशभक्ति कहाँ गई? ओवरऑल अगर देखा जाए तो आप, Modi साहब, आपके बलबूते और आपके मुँह पे जो हिंदुस्तान जो है वो हिंदू तालिबान बनता जा रहा है। चीन के साथ जो स्टैंड ऑफ़ है उस पर आपका एक भी स्टेटमेंट नहीं आया। कोई बात नहीं, आने वाले टाइम बताएगा हम कहाँ कितने पानी में हैं, हिंदुस्तान कितने पानी में है। और मैं तो यही उम्मीद करूँगा कि कोई भी हिंदुस्तान का सैनिक शहीद ना हो। छप्पन इंच की छाती बोलते थे आप आप छप्पन इंच का ब्लाउज पहनिए। एक के बदले दस सर लाते थे। उसके बारे में सिर्फ़ इतना कहना चाहूँगा कि मनमोहन Singh के टाइम में दस साल में एक सौ इकहत्तर सैनिक मरे। आपके तीन साल में सात सौ इकसठ सैनिक मर चुके हैं। आपके छप्पन इंच का सीना कहाँ गया? इसके अलावा भी आपने बहुत दोगली बातें की हैं, उस पर नहीं जाना चाहूँगा। बीफ खाने पे आपकी सरकार के बंदे, आप के बीजेपी के मेंबर्स लोगों को मार रहे हैं। भाई बीफ खाना कहाँ का गुनाह है? गाय आपकी माँ होगी भाई, हमारी माँ नहीं है। मैं बीफ नहीं खाता, मुझे कोई ऐतराज नहीं है कोई बीफ खाए या ना खाए। अगर गाय आपकी माँ पे माँ है तो भैंसा आपका बाप हुआ। तो उसका तो एक्सपोर्ट आप मीट करा रहे हैं। हिंदुस्तान नंबर वन है बीफ एक्सपोर्ट में। तो आपकी माँ जो है वो हर दूसरे दिन गौशाला में मर रही है, गू में रह रही है, गोबर में लिटी रहती है। आपको अपनी माँ का ख्याल नहीं है। आपको अपनी माँ का ख्याल सिर्फ़ डिमोनेटाइजेशन में लाइन में लगाने में आता है।
आप गाय को माँ कह रहे हैं तो उसकी इज़्ज़त कीजिए। गाय के लिए एंबुलेंस बना रही है आपकी गवर्नमेंट, आपकी बीजेपी के जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो गाय के लिए एंबुलेंस बना रही है। इंसानों के लिए आपके पास एंबुलेंस नहीं है। एंबुलेंस छोड़िए आपके पास, आपकी सरकारों के पास अड़सठ लाख रुपए नहीं है ऑक्सीजन के लिए। और तो और आपके संबित पात्रा जी कोहिनूर पे बोलते हैं कि गाय का गोबर कोहिनूर से भी ज़्यादा महँगा है। सर जी को गाय का गोबर बेचकर ही ऑक्सीजन दिला देते बच्चों को। या हमारे पास गायें हैं, उसका गोबर आप खरीद लीजिए, आप जिस मर्ज़ी रेट में कोहिनूर का रेट छोड़िए, आप हमें गन्ने के रेट पे ही गोबर ले लीजिए हमसे। सत्तर साल आज़ाद हुए हो गए हिंदुस्तान में, आप जैसा नीच, दोगला और छोटी सोच वाला जो नेता है, प्रधानमंत्री आज तक पैदा नहीं हुआ हिंदुस्तान में। आप क्या चाह रहे हैं? आप हिंदू तालिबान बना रहे हैं, लोगों को गुंडागर्दी कर रहे हैं। आरएसएस तो वैसे ही एक गुंडा ऑर्गेनाइजेशन, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन था। यूपी के सीएम योगी का जो हिंदू युवा वाहिनी है, वो भी गुंडों का ही एक समूह है। आपकी प्रायोरिटी है लव जिहाद, आपकी प्रायोरिटी है रोमियो स्क्वाड, आपकी प्रायोरिटी है भगवाकरण। इसके अलावा हिंदुस्तान, भारत, इंडिया, उसके डेवलपमेंट के लिए आपके पास टाइम ही नहीं है। आप हिंदू, मुस्लिम और माइनॉरिटीज़ के बीच में खाई खींच के अपनी रोटी सेक रहे हैं। राम मंदिर के वादे पे उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी को सीटें मिलनी शुरू हुई थी। वो मंदिर को आप हल नहीं करना चाहते। आप मंदिर मस्जिद के चक्कर में लोगों को लड़ा रहे हैं, वह हॉस्पिटल बनाइए। हिंदू मरेगा वो भी वहीं जाएगा, मुसलमान मरेगा वो भी वहीं जाएगा। जिसका वो बीमार है वहाँ इलाज कीजिए। क्या आपके राम लोगों का भला नहीं चाहते? जो राम है या सीता है, ये काल्पनिक है या नहीं है, सच में थे या नहीं थे, इतनी हिस्ट्री में नहीं जाता। लेकिन अगर वो वास्तव में इतने महान थे तो क्या वो नहीं चाहेंगे कि लोगों का भला हो, उनके नाम पर आप क्लेश मत डालिए? कभी मार्गदर्शक मंडल जो आपने बनाया था ना, उस पर उन्हीं से मार्गदर्शन ले लीजिए। Modi साहब, बेटी बचाओ बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ का आपने कहा था। आपके बीजेपी हरियाणा का जो बीजेपी प्रमुख का लड़का विकास बराला लड़की का पीछा कर रहा है, आपसे एक ट्वीट नहीं होता।
स्मृति ईरानी जी यूपी के टाइम में बड़ी चूड़ियाँ बेचती थी। मैं तो कहूँगा आपको चूड़ियाँ भी पहननी चाहिए और छप्पन इंच के सीने पे छप्पन इंच का ब्लाउज भी पहनना चाहिए। और आपको आधे बाल कटाकर जो है ना, नाक शूर्पणखा जैसा आपका नाक कटना चाहिए। आप देशभक्ति के लोगों को सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, आरएसएस के किस बंदे ने स्वतंत्रता में भाग लिया था संग्राम में? वीर सावरकर तो माफिया मांगते रहे, ब्रिटिशर्स के गुलाम और दल्ले थे वो, शायद उनके जूते भी पहुँचते हों, जूतों पे पॉलिश करते हों। आप किसी एक आरएसएस के बंदे का तो बताइए जो स्वतंत्रता में हिंदुस्तान की तरफ से लड़ रहा था। आप 1857 से अभी तक का बताइए। आपके भाषणों में बहुत बड़ी बड़ी बातें होती हैं, सड़क छाप बातें। एक सड़क छाप नेता जो होता है उसको इतनी तवज्जो नहीं मिलती, लेकिन आपने मीडिया कंट्रोल किया हुआ है। आपके ना स्कैम्स मीडिया में दिखते हैं, ना आप कहीं पर गड़बड़ करते हैं उसकी न्यूज़ आती है, क्योंकि सारे मीडिया चैनल्स आपके हैं, आपके दलाल हैं। कर क्या रहे हैं आपके मीडिया चैनल्स वाले? वंदे मातरम और बीफ और अखलाक, इन पे डिबेट्स कर रहे हैं। सबसे बड़ा कुत्ता आपका है रिपब्लिक टीवी वाले, वो लोगों को सर्टिफिकेट बांट रहे हैं। वो सुप्रीम कोर्ट भी वही है, हाई कोर्ट भी वही है। संबित पात्रा हर उसमें पहुँचे होते हैं आपके दलाल चैनलों पे। आप किसानों के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं, आप एजुकेशन के लिए कुछ नहीं कर रहे, आप हेल्थ केयर के लिए कुछ नहीं कर रहे। आपकी गवर्नमेंट जो है वो हेल्थ केयर के जो अलॉटेड मनी थी उसको आपने घटाया है। एलपीजी सब्सिडी आप बंद कराने के बाद उसका क्या है? एलपीजी सब्सिडी के जरिए आप रिलायंस को लाना चाहते हैं, प्राइवेट प्लेयर को एलपीजी सब्सिडी बंद करने के बाद आप चाहते हैं रिलायंस भी सिलेंडर बेचे, और आपका प्लान यही है। हम जानते हैं कि आप उनके दलाल हैं। आपके कम से कम 10 जो हैं घोटाले गुजरात के, वो लोगों के सामने नहीं आ रहे क्योंकि आप मीडिया कंट्रोल कर रहे हैं। अदानी को ज़मीन देने का मसला हो, चाहे स्नूप गेट हो जिसमें आप लड़की का पीछा करा रहे थे। Modi साहब, मेरे मन की बातें भी ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन मैं चाहता हूं कि लोग भी ये वीडियो देखें, सुनें और देखें उनका नेता क्या कर रहा है। सिवाय इलेक्शन जीतने के आपकी कोई प्रायोरिटी नहीं है। आप चाहते हैं मैं इलेक्शन जीतूं, पावर मुझे मिले, साम दाम दंड भेद जो मर्जी हो, चाहे अपनी माँ का इस्तेमाल करना पड़े, चाहे बीवी का इस्तेमाल करना पड़े, चाहे हिंदू मुस्लिम का इस्तेमाल करना पड़े, चाहे जाति का इस्तेमाल करना पड़े, चाहे करप्शन करना पड़े, चाहे ईवीएम हैक करना पड़े, आपका सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रोपेगेंडा है, एक ही मकसद है कि किसी तरीके से हिंदुस्तान को भगवाकरण करके और लोगों को अखंड भारत के सपने दिखाकर उनको खंडित किया जाए। अखंड भारत की बातें आपकी पार्टी करती है, आप हिंदू मुस्लिम को एक साथ नहीं रख सकते। फिलहाल इतना कहते हुए मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि अगर किसी चीज़ का आप डर है तो ये सोचिए कि मरने के बाद सब बराबर है। आप दस साल करिए राज, पाँच साल कीजिए या पचास साल कीजिए, मरना सबने है। लेकिन आप जो लेगेसी छोड़कर जाना चाह रहे हैं वो आने वाली नस्लों को बर्बाद करेगी। जिस तरीके से आप ही के जो पूर्वज थे, जिनकी वजह से मुगलों ने और ब्रिटिशर्स ने राज किया, वो सिर्फ और सिर्फ आपके हिंदू लोग थे, जो अपनी पर्सनल राजनीति चमकाने के लिए दलाली करते रहे और वो दलाली की वजह से 500 साल हिंदुस्तान गुलाम रहा। तो आपको शर्म आनी चाहिए और धन्यवाद।